So welcome back to cricket maze. आज मेरे पास काफ़ी सारी IPL 2020 पर न्यूज़ और अपडेट्स है, तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात करने वाले अनिल कुंबले के बारे में, क्योंकि उन्होंने KXIP के स्ट्रेटजी के ऊपर बात की है। IPL 2020 का न्यू थीम सॉन्ग रिलीज़ हो चुका है, लेकिन उस थीम सॉन्ग को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मच चुका है। क्या पूरी स्टोरी है वो भी कवर करने वाले और भी काफ़ी सारे अपडेट निकल के आ रहे हैं IPL 2020 के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस और एनालाइज करने वाले सभी के सभी टॉप इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग IPL 2020 के अपडेट्स को। लेकिन उससे पहले अगर आपको 100% एक्यूरेसी के साथ किसी भी मैच की प्रिडिक्शन जाननी हो तो आप लोग predict eight eight dot com से कांटेक्ट कर सकते हैं। इनकी वेबसाइट के साथ साथ जो टेलीग्राम के लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन और जो पिन कमेंट होता है दोनों में डाल रहा हूँ। जो सबसे पहली न्यूज़ है जो IPL 2020 पर निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है अनिल कुंबले की तरफ से। तो आप सभी को पता है कि जो अनिल कुंबले है वो KXIP के हेड कोच है और इन्होंने अभी हाल फिलहाल में अपना इंटरव्यू दिया था। इस पे उन्होंने खुलकर KXIP के ऊपर बात की है, KXIP के स्ट्रेटजी के ऊपर बात की है और जो इन्होंने डिसीजन ली है उसके ऊपर भी बात की है। सबसे पहले इन्होंने हेड कोच के ऊपर बात की और इन्होंने ये कहा कि वो चाहते हैं कि जो आईपीएल में हेड कोचेज़ है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम इंडियन हो, ताकि उनको एक मौका मिले कि वो भी अपना जो स्किल है उनको एनहेंस कर सके। अभी जो हेड कोचेज़ है उसमें से इकलौते सिर्फ अनिल कुंबले है जो कि इंडियन है, बाकी सब फॉरेन हेड कोचेज़ है और इसीलिए वो चाहते हैं कि और बहुत सारे जो इंडियन कोचेज़ है उनको मौका दिया जाए। इसके बाद उन्होंने बात की ग्लेन MAXWELL के बारे में। उनसे पूछा गया था कि उन्होंने ग्लेन MAXWELL को क्यों खरीदा है। आप सबको पता होगा कि 8.5 करोड़ में किंग्स इलेवन पंजाब की टीम ने IPL 2020 के ऑक्शन से ग्लेन MAXWELL को खरीदा था। तो इनसे ये पूछा गया था कि आखिर उन्होंने क्यों खरीदा है, तो उन्होंने ये कहा था कि इनको ऑक्शन से पहले एक इम्पैक्ट प्लेयर की दरकार थी और इनको ये लगा था कि जो ग्लेन MAXWELL है वो सबसे बेस्ट प्लेयर होंगे और इसी के वजह से इन्होंने इनको लिया है। साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि जो मिडिल ऑर्डर प्लेयर है उसमें ये बेस्ट फिट होंगे, इनके पास एक्सपीरियंस है और ये टीम के वाइस कप्तानी भी करने वाले हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पर इन्होंने बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया है। तो आपको क्या लगता है इनके जो वाइस कप्तान ग्लेन MAXWELL होने वाले हैं, इसके ऊपर आपका क्या कहना है, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसके अलावा अनिल कुंबले ने बात की केएल राहुल के ऊपर। उनसे पूछा गया था कि उनको क्यों लगता है कि केएल राहुल को कप्तानी दी गई है, तो उन्होंने ये कहा कि वो केएल राहुल को पहले से जानते थे। उनको ऐसा लगता है कि जो केएल राहुल है वो एम एस धोनी की तरह काम और कंपोज है। उनको ऐसा लगता है कि बहुत ही अच्छे प्लेयर है, वो आगे से टीम को लीड कर सकते हैं। 2 ईयर से उन्होंने KXIP के लिए काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी की है, एक डिस्ट्रक्टिव प्लेयर है और वो बहुत ही अच्छा कप्तान बन सकते हैं। और इसी के वजह से अनिल कुंबले ने और जो पूरा मैनेजमेंट है उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो केएल राहुल को कप्तान बनाने वाले हैं। हमारे नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रहा है आकाश चोपड़ा की तरफ से। तो आकाश चोपड़ा ने रिवील किया है सीएसके की प्लेइंग 11, यानी कि जो सीएसके की जो प्लेइंग 11 फर्स्ट मैच के लिए होने वाली है उनके मुताबिक कैसे प्लेइंग 11 होगी उन्होंने रिवील किया है, जहाँ पर ऑब्वियसली काफ़ी सारे चेंजेस उनके प्लेइंग 11 में होने वाले हैं। अगर ओपनर्स की बात करें तो उन्होंने ओपनर्स में रखा है शेन वॉटसन और अंबाती रायडू को।
नंबर थ्री में इन्होंने रखा है फाफ डुप्लेसिस को। नंबर फोर में आकाश चोपड़ा के मुताबिक केदार जाधव खेलने वाले हैं। नंबर फाइव में इन्होंने रखा है महेंद्र सिंह धोनी को, वही नंबर सिक्स में इन्होंने रखा है जडेजा को। अगर लो ऑर्डर की बात करें तो वहाँ पे इन्होंने रखा है डीजे ब्रावो, इमरान ताहिर, पीयूष चावला, दीपक चहर और शार्दुल ठाकुर को। तो आपको कि सी एस के की इस प्लेइंग इलेवन के ऊपर क्या कहना है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। हमारी नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है IPL 2020 के थीम सॉन्ग की तरफ से। तो IPL 2020 का शेड्यूल रिलीज़ हुआ था, उसके कुछ ही दिनों के बाद जो IPL 2020 का सॉन्ग था वो भी आ गया था। सॉन्ग का नाम रखा गया था आएंगे हम वापस, लेकिन अब जो रिपोर्ट निकल के आ रही है उसके मुताबिक ये जो सॉन्ग है ये कॉपीड है। अगर आर्टिस्ट के नाम की बात करें तो कृष्णा उस आर्टिस्ट का नाम है, जहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कृष्णा है वो एक रैपर है। उनका एक कुछ टाइम पहले सॉन्ग आया था जिसका नाम था देख कौन आया वापस, और अभी यही कहा जा रहा है कि इसी सॉन्ग को बीसीसीआई या फिर हम लोग कह सकते हैं जिन्होंने सॉन्ग बनाया उसने कॉपी किया है। और कृष्णा ने यह भी कहा है कि वो बहुत ही नाखुश है और वो लीगल एक्शन लेने वाले बीसीसीआई के ऊपर, और ऑब्वियसली उनके साथ गलत हुआ है क्योंकि बीसीसीआई को परमिशन तो मांगनी चाहिए थी। हमारी नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है आरसीबी की तरफ से। तो हम सभी को पता है कि आरसीबी का जो फर्स्ट मैच है वो सनराइज हैदराबाद के साथ खेला जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को फर्स्ट मैच होने वाला है और इस मैच से पहले आरसीबी के लिए काफ़ी अच्छी खबर निकल के आ रही है क्योंकि कल ही ये अनाउंस हुआ है कि जो जितने भी इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स हैं जो ऑब्वियसली अपना लास्ट मैच खेल के आईपीएल के लिए आएंगे उन सभी को क्वारंटाइन में जाना पड़ेगा। ये नेसेसरी है कि वो क्वारंटाइन में जाएंगे और उनका जो क्वारंटाइन है वो ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर तक चलने वाला है, यानी कि वो ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर का मैच भी नहीं खेल पाएंगे। और इसी के बाद ये कंफर्म है कि जॉनी बेयरस्टो और डेविड वार्नर जो है वो फर्स्ट मैच मिस करने वाले। ऑब्वियसली आरसीबी को बहुत ही बड़ा फ़ायदा होगा। इसी के साथ साथ आरसीबी का जो आरसीबी का भी जो एक प्लेयर है एरन फिंच, वो भी फर्स्ट मैच मिस करने वाला है, लेकिन ऑब्वियसली यहाँ पे आरसीबी को थोड़ा ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा और आरसीबी की स्टार्ट ऑलरेडी काफ़ी अच्छी हो चुकी है। हमारी नेक्स्ट अपडेट निकल के है स्टार स्पोर्ट्स की तरफ से। तो स्टार स्पोर्ट्स ने भी हाल फिलहाल में फिर से चार कॉन्ट्रैक्ट साइन किए, यानी कि उनको चार स्पॉन्सर मिल चुका है। अब ऑलरेडी इनके पास IPL 2020 के लिए 10 से 12 स्पॉन्सर हो चुका है और अभी तक स्टार स्पोर्ट्स ने आईपीएल शुरू भी नहीं हुआ है, उससे पहले सिर्फ और सिर्फ एड से ही 2000 करोड़ कमा लिए। अभी आईपीएल शुरू होना बाकी है, तो हम लोग सोच सकते हैं कितना बड़ा रेवेन्यू जो है वो स्टार स्पोर्ट्स इस बार आईपीएल से लेने वाला है। हमारी नेक्स्ट अपडेट निकल गया है चेतेश्वर पुजारा की तरफ से। जो चेतेश्वर पुजारा को पूछा गया था कि उनको कैसा लग रहा है कि वो आईपीएल नहीं खेलने वाले हैं, क्या वो डिसअपॉइंटेड है, तो उन्होंने ये कहा था कि वो एकदम भी डिसअपॉइंटेड नहीं है। उन्होंने ये कहा था कि वो इस खाली वक्त को बहुत ही अच्छे यूटिलाइज़ कर रहे हैं, जहाँ पर वो यही फोकस कर रहे हैं कि वो कैसे टेस्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन और कर सके। और उन्होंने ये भी कहा कि वो खुद के बायो बबल में खुश है और वह आईपीएल के रश में नहीं जाना चाहते थे और कहीं ना कहीं उन्होंने आईपीएल से रिलेटेड यहाँ पे कुछ ट्रोलिंग करने की कोशिश की है। हमारी नेक्स्ट अपडेट भी निकल के आ रही है आरसीबी की तरफ से। तो जब IPL 2020 का शेड्यूल रिलीज़ हुआ था तब आरसीबी ने भी सारे मैचेस अपने शो किए थे ऑब्वियसली सोशल मीडिया हैंडल्स पर। वहाँ पे आरसीबी से गलती हो गई, आरसीबी ने गलती से जो राजस्थान रॉयल्स का लोगो था वो गलत दिखा दिया, पुराना वाला दिखा दिया और इसी के ऊपर राजस्थान रॉयल्स की टीम ने, राजस्थान रॉयल्स के हम लोग कह सकते हैं जो उनकी ग्रुप है, उन्होंने आरसीबी को ट्रोल करने की कोशिश की और उन्होंने कुछ ये पोस्ट किया और कहीं ना कहीं आरसीबी से दूसरी बार गलती हुई है और आरसीबी को बहुत बड़ा जो ट्रोलिंग है वो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से सहना पड़ा। हमारी जो नेक्स्ट अपडेट IPL 2020 पर निकल के आ रही है वो निकल गया टीम SOUTHEE की तरफ से। तो मैंने आपको बताया था कि जो KKR की टीम है वो रिपोर्टेडली टीम SOUTHEE के कांटेक्ट में है, जहाँ पर जो KKR की टीम है उनको दो रिप्लेसमेंट की तलाश है। सबसे बड़ा जो रिप्लेसमेंट KKR की टीम ढूंढ रही है वो ढूंढ रही है प्रवीण तांबे का, लेकिन अभी तो ये लग रहा है कि वो शायद अब प्रवीण तांबे की रिप्लेसमेंट नहीं लेने वाली है। और जो दूसरा रिप्लेसमेंट है जो KKR की टीम अभी ढूंढ रही है वो है हैरी करने का। और अभी की जो रिपोर्ट निकल के आ रही है उसके मुताबिक KKR की जो टीम है उन्होंने टीम SOUTHEE को कांटेक्ट किया था और टीम SOUTHEE की तरफ से भी यही अपडेट निकल के आ रही है कि उन्होंने दुबई के जो वीज़ा होता है उसके लिए अप्लाई किया है। अभी तक KKR की तरफ से इसके ऊपर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया गया है, लेकिन शायद तक हम लोग को जो टीम SOUTHEE है वो IPL 2020 में KKR की तरफ से खेलते हुए दिख सकते हैं। हमारी जो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रही है वो भी निकल के आ रही है KKR की तरफ से। तो KKR, तो आपको बताइए KKR के जो एक प्लेयर है इयन मॉर्गन, इनको भी हाल फिलहाल में इंजरी हो गई थी और इन्हीं की इंजरी के ऊपर बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जहां पर इन्होंने मंडे को अपने जो हाथ होता है उसको स्कैन कराया है। उसके बाद ये समझ में आ रहा है कि उनके थोड़ी बहुत जो एंकल है उसमें माइन्यूट सा फ्रैक्चर हुआ है, लेकिन कुछ भी परेशानी नहीं है। शायद तक वो जो नेक्स्ट टी ट्वेंटी मैच होने वाले वो भी खेलने वाले पूरे अवेलेबल है खेलने के लिए, शायद तक उनको रेस्ट दिया जाएगा। लेकिन KKR की टीम ने यह भी कंफर्म किया कि वो पूरा आईपीएल के लिए अवेलेबल रहेंगे और KKR के लिए काफ़ी अच्छी खबर जो है वो इयन मॉर्गन की तरफ से निकल के आ रही है। तो ये तो थी IPL 2020 पर अभी तक जो भी अपडेट्स निकल के आ रही है उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन। अभी के लिए इस वीडियो के लिए मेरी तरफ से इतना ही। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.